हेलो दोस्तों, आज है 9 नवंबर और अभी बज रहे सुबह के 9 और मैं नाश्ते में लेने जा रही हूँ एक डिश कांदा पोहा और एक डिश उपमा।
ये दोस्तों वो नो कुकिंग वाले उपमा और पोहा है, जिसमें आपको उबलता पानी डाल के तीन मिनट के लिए इसको ढक देना रहता है। पर ये इतना टेस्टी नहीं लगता बाहर ले जाने वाले के लिए ठीक है। पर हम लोगों को ना गर्मा गर्म बने हुए फ्रेश खाने की आदत होती है ना, इसलिए हमें ये सारा पैकेट फ़ूड थोड़ा टफ लगता है इसको पसंद करने में। उसी के साथ मैंने खा लिए थे थोड़े से मोनेको बिस्किट्स भी। अब लंच के टाइम पे हम थे बाहर, घर पहुंचना था मुश्किल तो फिर हमने देखा एक ढाबा जहां से हमने ऑर्डर कर लिया मग पुलाव। उसी के साथ हमने खाए थोड़े से पोटैटो चिप्स। अब घर पे आठ पैकेट वाला जंबो पैक पड़ा था मैगी का, क्योंकि हमारे गेस्ट की बैग का वजन हो चुका था। तो बच्चे तो रहते नहीं है मैगी को देख के तो बन गई शाम को मैगी, जो मैंने भी खाई पूरे दो पैकेट, क्योंकि मैं वैसे भी घर में मैगी वैगी लाती नहीं हूँ। ये तो आज ये रीज़न की वजह से थी तो फिर मैंने सोचा मैं भी एंजॉय कर ही लेती हूँ। अब लंच में जो मग पुलाव खाया था ना, वो टेस्ट बहुत पसंद आ गया था। तो उसी ढाबे से हमने ली थी और तीन चीज़ें, ये है मग चना मसाला, उसी के साथ ले लिया था हमने एक पास्ता पुलाव और उसी के साथ हमने ले लिया था एक वेज पुलाव। तो ये तीनों पुलाव हमने खाए डिनर में और it was really yummy, मज़ा आ गया डिनर का। और दोस्तों आज की जर्नी यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं कल नई सुबह के साथ, तब तक के लिए tata, good bye, take care, have a good day.